हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। वाईसीटीसी के ऑफिशियल YouTube चैनल पे आप सबका मैं मुकेश कुमार वर्मा बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो फ्रेंड्स, आज हम जैसा आप सबको पता है कि इसके पहले इकोनॉमी की क्लासेज आपकी चल रही हैं, जिसमें क्विज के सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व करा कराए जा रहे हैं। तो उसी श्रृंखला में आज हम आप सबके सामने लेकर उपस्थित हुए हैं पॉलिटी के जितने भी क्विज क्वेश्चंस हैं, जो आईएएस के एग्जाम में या पीसीएस के एग्जाम में या जितने भी स्टेट के सिविल एग्जाम होते हैं वहां पूछे गए हैं, उन सारे क्वेश्चनों को हम यहाँ पे देखेंगे एक एक करके और एक एक चैप्टर के माध्यम से। पहला चैप्टर आपका है संवैधानिक विकास की जो प्रक्रिया थी कि किस तरीके से रेगुलेटिंग एक्ट आता है 1773 का, किस तरीके से 1773 के बाद 1793 का एक्ट आता है, 1813 का आता है, 33 का, तो हर 20 साल भी ये एक्ट आते जाते हैं, आप सबको पता है। तो उसी क्रम में टोटल इक्यावन चैप्टर में ये क्विज है आपका। तो पहला चैप्टर है संवैधानिक विकास की जो प्रक्रिया थी, उसके अंतर्गत हम लोग पहला क्वेश्चन अपना देखेंगे। तो फ्रेंड्स देखिए, पहला क्वेश्चन आप सबके सामने स्क्रीन पे है। उससे पहले कि हम इसको स्टार्ट करें, आप सब एक बार चैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास शेयर कर दीजिए, वो चाहे व्हाट्सएप ग्रुप हो आपके, चाहे टेलीग्राम हो, हर जगह शेयर कर लीजिए और चैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों को सब्सक्राइब करवाइए। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन आप सबके सामने है कि किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में फोर्ट विलियम में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी। क्या क्वेश्चन फ्रेंड कि किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में कलकत्ता में फोर्ट विलियम उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई थी। आप सबको पता है कि 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट आता है। क्यों आता है, इसको जानना सबसे ज्यादा जरूरी है कि 1773 में रेगुलेटिंग एक्ट क्यों आता है। आप सबको पता होगा कि सत्रह सौ सत्तावन में सत्रह सौ सत्तावन में प्लासी का युद्ध होता है। ठीक है, किसका युद्ध होता है? प्लासी का। कब होता है? सत्रह सौ सत्तावन में। उसके बाद आपका सत्रह सौ चौसठ में बक्सर का युद्ध होता है। ठीक है, और बक्सर का युद्ध जीतने के बाद ही अंग्रेजी कंपनी का नियंत्रण भारत की सरकार या भारत पे हम कह सकते हैं कि स्थापित हो जाता है। तो ये जो कंपनी जितनी तेजी से आगे बढ़ रही थी, इसको रेगुलेट करने के लिए, ठीक है, कि किस प्रकार से भारत का शासन कंपनी के माध्यम से चलाया जाए, तो इसके लिए आपका एक एक्ट पारित किया जाता है जिसको कहते हैं रेगुलेटिंग एक्ट। ठीक है, रेगुलेट का मतलब क्या होता है, आप देखिए, अगर आपको दिखाई पड़े कि रेगुलेट, आप सब जानते हैं कि गैस में आप लोग रेगुलेटर का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है, रेगुलेटर किस लिए? क्योंकि रेगुलेट जब आप करते हैं मतलब सर्कुलेट करते हैं, गैस निकलती है, इसलिए उसका नाम है रेगुलेटर, चलाने के लिए। तो उसी तरीके से भारत के प्रशासन व्यवस्था को कंपनी के माध्यम से चलाने के लिए एक एक्ट पेश किया गया, उसका नाम क्या रखा गया? रेगुलेटिंग एक्ट। और कब आया ये एक्ट? तो ये एक्ट आपका आता है सत्रह सौ तिहत्तर में आता है रेगुलेटिंग एक्ट। कब आता है फ्रेंड्स? सत्रह सौ तिहत्तर में रेगुलेटिंग एक्ट आता है। नाम क्यों रखा गया रेगुलेटिंग? आप सबको मैंने बताया कि रेगुलेटिंग मतलब कंपनी के प्रशासन को चलाने के लिए एक्ट लाया गया था, इसलिए इसका नाम रखा गया रेगुलेटिंग एक्ट। और इस एक्ट के माध्यम से कुछ ऐसी चीजों का प्रावधान किया गया जिसकी अमिट छाप आगे चल के भारत के प्रशासन पे पड़ने वाली थी। तो 1773 एक्ट के माध्यम से बंगाल में एक गवर्नर जनरल की नियुक्ति की गई। किसकी नियुक्ति की गई? बंगाल में एक गवर्नर जनरल की नियुक्ति की गई जिसका नाम था वारेन हेस्टिंग। ठीक है, किसकी नियुक्ति की गई? वारेन हेस्टिंग की नियुक्ति की गई। इनको बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल कहा जाता है। अगर आपसे कभी पूछे कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो वारेन हेस्टिंग बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल थे। ठीक है, इसके अलावा इसमें क्या व्यवस्था की गई? तो फ्रेंड्स इसके अलावा इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण व्यवस्था की गई थी, कलकत्ता में फोर्ट विलियम में उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई। किस एक्ट के माध्यम से? 1773 के एक्ट के माध्यम से ऐसा किया गया था। तो ऑप्शन नंबर एक इसका सही है, 1773 के एक्ट के माध्यम से ये व्यवस्था की गई थी। और कब स्थापना किया गया? तो स्थापना का जो ईयर है फ्रेंड्स वो आपका 1774 है। तो 1774 में कलकत्ता में एक उच्चतम न्यायालय की स्थापना की गई। इसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे? इम्पे थे। कौन थे? एलिजा इम्पे। तो एलिजा इम्पे थे और उसके अलावा तीन अन्य न्यायाधीश थे। तो टोटल चार न्यायाधीशों की नियुक्ति की गई, जिसमें मुख्य न्यायाधीश एलिजा इम्पे थे। ठीक है, याद रखिएगा, कभी-कभी पूछ लेता है कि जो कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय बनाया गया था उसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे, तो इम्पे थे। ओके फ्रेंड्स, तो पहला क्वेश्चन हम लोग कर लिए हैं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या है। ठीक है फ्रेंड्स, तो दूसरा क्वेश्चन हम लोग देखेंगे। फ्रेंड्स दूसरा क्वेश्चन देखते हैं, आइए दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। फ्रेंड्स देखिए दूसरा क्वेश्चन स्क्रीन पे है कि किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। दूसरा क्वेश्चन आप सबके सामने है कि किस अधिनियम के द्वारा कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना की गई थी। ऑप्शन पहला आपका दिया है कि रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से, दूसरा ऑप्शन आपके सामने दिया है कि 1861 के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से, तीसरा ऑप्शन दिया है 1935 भारत सरकार अधिनियम के माध्यम से। तो फ्रेंड्स अभी आपको ये क्वेश्चन हमने पहले ही कराया। पहला क्वेश्चन क्या था कि कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की स्थापना किस एक्ट के माध्यम से की गई थी। तो आप सबको पता है कि कलकत्ता में उच्चतम न्यायालय की जो स्थापना की गई थी वो किसके माध्यम से की गई थी, 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से की गई थी। इसमें प्रमुख व्यवस्थाएं क्या क्या की गई थी हमने आपको बताया कि इस एक्ट के माध्यम से बंगाल के गवर्नर को, बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। और पहले गवर्नर जनरल कौन बने बंगाल के? तो फ्रेंड्स अगर बंगाल के पहले गवर्नर जनरल की बात करें तो बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल हुए थे आपके वारेन हेस्टिंग। तो वारेन हेस्टिंग को प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया था।
इस पे चर्चा कर लिए और 1774 में कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना हुई थी, हमने उस पे चर्चा कर लिया, ठीक है। और इसी के माध्यम से एक कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की नियुक्ति हुई थी। डायरेक्टर्स मतलब क्या होता है? किसी कंपनी को चलाने वाला। तो चार सदस्यीय कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स की जो नियुक्ति की गई थी वो भी इसी अधिनियम के माध्यम से किया गया था। इसके मुख्य न्यायाधीश कौन थे? एलिजा इम्पे थे। उनके अलावा तीन अन्य न्यायाधीश थे, आपने ये भी पढ़ा हुआ है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आपका सेकंड क्वेश्चन।
बाहर एक क्लीन करने के बाद नेक्स्ट किया करिए सर।
ओके,
और पेन यूज़ करिए हाथ से।
अब ये तो रिकॉर्ड हो जा रहा होगा ना।
और तो ये मैं इतना क्रॉप कर दूँगा।
ठीक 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 ठीक,
पेन यूज़ करेंगे तो वो जो क्लियरिटी रहेगी।
ओके ओके। तो फ्रेंड्स तीसरा क्वेश्चन आप सबके सामने स्क्रीन पे आ गया है। देखिए तीसरा क्वेश्चन है कि ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे। सवाल क्या कह रहा है कि ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार, ठीक है फ्रेंड्स, क्या कह रहे हैं, सबसे पहली बार, ठीक है, शिक्षा के लिए एक लाख रुपए का प्रावधान किया गया। तो भारत में शिक्षा के लिए किस एक्ट के माध्यम से पहली बार एक लाख रुपए का प्रावधान किया गया था? आप सबके सामने क्वेश्चन स्क्रीन पे है, जल्दी से इसका उत्तर दीजिए। ऑप्शन नंबर एक आप सबके सामने है बुट्स का डिस्पैच अठारह सौ चौवन, ऑप्शन नंबर बी आप सबके सामने है अठारह सौ तेरह का चार्टर अधिनियम, ठीक है, यहां मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पे आपका अठारह सौ तेरह रहेगा जो अठारह सौ तिरालीस लिखा गया, इसको करेक्ट कर लीजिएगा, अठारह सौ तेरह रहेगा। तो फ्रेंड्स ब्रिटिश सरकार ने किस अधिनियम के माध्यम से पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? तो इसका सही जवाब जो आपका होगा कि किस अधिनियम के माध्यम से दिए गए थे, वो होगा अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के माध्यम से ऐसा किया गया था। तो फ्रेंड्स एक बार फिर से जोर लगा के ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास चैनल को पहुंचा दीजिए और आप हमारे एप्लीकेशन YCTC official application को भी आप गूगल प्ले स्टोर पर जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो एक बार जल्दी से क्लास को शेयर कर दीजिए ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास। आइए देखते हैं अठारह सौ तेरह में क्या क्या किया गया फ्रेंड्स। तो देखिए अठारह सौ तेरह का जो चार्टर एक्ट आया था वो अठारह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट की वैधता को बढ़ाने के लिए आया था। आप सबको पता होगा कि हर एक्ट के माध्यम से 20 साल के लिए वैधता बढ़ा दी जाती थी। तो अठारह सौ तेरह का जो चार्टर एक्ट आया था उसमें क्या-क्या प्रमुख प्रावधान किए गए थे? तो फ्रेंड्स अठारह सौ तेरह के चार्टर एक्ट के माध्यम से सबसे पहला प्रावधान यही किया गया था कि इसकी जो वैधता थी एक्ट की, तो शासन को कंपनी के इसके माध्यम से 20 वर्षों के लिए और बढ़ा दिया गया। क्या किया गया? 20 वर्षों के लिए कंपनी के शासन को और बढ़ा दिया गया। दूसरा इंपॉर्टेंट काम यह किया गया कि पहली बार एक लाख रुपए दिए गए। किस लिए दिए गए एक लाख रुपए? तो शिक्षा पे खर्च करने के लिए एक लाख रुपए की व्यवस्था की गई थी। इसके अलावा तीसरा काम क्या किया गया, इस एक्ट के माध्यम से ईसाई मिशनरियों का भारत में प्रवेश हो पाया। किसका? ईसाई मिशनरियों का भारत में प्रवेश हो पाया। तो अगर आपसे सवाल कभी पूछे कि ईसाई मिशनरियों का मिशनरियों का भारत में प्रवेश किस एक्ट के माध्यम से हुआ, तो फ्रेंड्स ईसाई मिशनरियों का भारत में जो प्रवेश हुआ वो 1813 के एक्ट के माध्यम से हुआ था। इसके अलावा 1813 के चार्टर एक्ट में एक अन्य महत्वपूर्ण व्यवस्था और की गई थी, आप सबको पता होगा। वो व्यवस्था क्या की गई थी? तो फ्रेंड्स 1813 के चार्टर एक्ट के माध्यम से कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। क्या किया गया? कंपनी के व्यापारिक, तो फ्रेंड्स कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार, ठीक है, कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया। अब इसका मतलब क्या है? कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार से तात्पर्य यह है कि सिर्फ और सिर्फ ईस्ट इंडिया कंपनी को ही व्यापार करने की अनुमति थी भारत में, बाकी और कंपनियां जो ब्रिटेन की हैं वो भारत में आके व्यापार नहीं कर सकते थे। तो उसी व्यवस्था को कहते हैं व्यापारिक एकाधिकार। जब केवल एक कंपनी ही व्यापार कर पाए तो उसी को कहते हैं व्यापारिक एकाधिकार। तो इस एक्ट के माध्यम से कंपनी का व्यापारिक अधिकार समाप्त कर दिया गया। कंपनी का मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक अधिकार समाप्त कर दिया गया। अब ब्रिटेन की जो अन्य कंपनियां थी वो भी भारत में आके अपना व्यापार कर सकती थी, लेकिन ये व्यापारिक एकाधिकार दो चीजों को छोड़ के समाप्त किया गया था। एक चाय, चाय का व्यापारिक अधिकार एकाधिकार भी अभी किसके पास था? ईआईसी, ईस्ट इंडिया कंपनी के पास था। इसके अलावा चीन से व्यापार की अनुमति भी केवल किसको थी? ये दोनों अनुमति अभी भी किसको थी? ईआईसी थी। ईआईसी मतलब ईस्ट इंडिया कंपनी को थी। बाकी व्यापार अब जो अन्य कंपनियां थी ब्रिटेन की वो भी भारत में आके कर सकती थी। तो 1813 के चार्टर एक्ट में क्या-क्या महत्वपूर्ण प्रोविजन किए गए, एक बार फिर से रिपीट करिए। पहला प्रोविजन ये किया गया कि 20 वर्षों के लिए कंपनी के शासन को और आगे बढ़ा दिया गया। दूसरी प्रमुख व्यवस्था की गई कि 1 लाख रुपए भारत में शिक्षा के लिए खर्च करने का पहली बार प्रावधान किया गया, किस एक्ट के माध्यम से? 1813 के माध्यम से। तीसरी महत्वपूर्ण बात यह की गई कि ईसाई मिशनरियों का भारत में प्रवेश सुनिश्चित किया गया, किस एक्ट के माध्यम से? 1813 के एक्ट के माध्यम से। इसके अलावा कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त कर दिया गया, ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकार को समाप्त किया गया, लेकिन चाय और चीनी पे अभी भी ईस्ट इंडिया कंपनी का व्यापारिक एकाधिकार लगातार जारी था। ठीक है, आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। ठीक है, तो फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 3। देखिएगा स्क्रीन पे आ गया, सॉरी क्वेश्चन नंबर 4 आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 4 कह रहा है कि किस अधिनियम ने पहली बार भारतवासियों को अपने देश में प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया? तो कह रहा है कि किस एक्ट के माध्यम से पहली बार भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया। तो हमने 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट पढ़ा, क्यों बनाया गया था, 1813 का चार्टर एक्ट पढ़ा, और अब आपके सामने अगला क्वेश्चन लेके मैं आ गया हूं, किस अधिनियम ने पहली बार, ध्यान दीजिएगा, भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में, ठीक है, कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया। आप सबके सामने ऑप्शन नंबर एक है चार्टर एक्ट 1833 के माध्यम से, इसके अलावा चार्टर एक्ट 1853 के माध्यम से, इसके अलावा 1858 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था उसके माध्यम से, या इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से जाइए कमेंट बॉक्स में और अपना उत्तर दीजिए कि इसका सही जवाब क्या होगा। इसी के साथ चैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास पहुंचा दीजिए। तो फ्रेंड देखते हैं, देखिए इसका सही जवाब होगा कि 1833 का जो चार्टर एक्ट आया था, 1833 के चार्टर एक्ट के माध्यम से पहली बार भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया गया था। इसके अलावा 1833 के चार्टर एक्ट के माध्यम से क्या महत्वपूर्ण प्रोविजन किए गए थे? तो फ्रेंड्स 1833 के माध्यम से एक महत्वपूर्ण प्रोविजन यह किया गया था, जो व्यापारिक एकाधिकार था कंपनी का, व्यापारिक एकाधिकार वो पूरी तरीके से समाप्त कर दिया गया। व्यापारिक एकाधिकार पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया गया, ठीक है। पूर्ण रूप से मतलब क्या है कि चाय और चीनी से भी अब व्यापारिक एकाधिकार, चाय व चीन के साथ जो व्यापारिक अधिकार होता था कंपनी का, वो भी समाप्त कर दिया गया। किस एक्ट के माध्यम से? 1833 के चार्टर एक्ट के माध्यम से। 1813 के माध्यम से जो व्यापारिक एकाधिकार समाप्त किया था उसमें चाय और चीन के साथ जो व्यापार किया जाता था उसके एकाधिकार को बरकरार रखा गया था, लेकिन 33 के माध्यम से पूरी तरीके से समाप्त कर दिया गया। तो एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन ये हो गया। एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन आपने पहले पढ़ा ही कि पहली बार भारतवासियों को अपने देश के प्रशासन में कुछ हिस्सा लेना संभव बनाया गया था, ठीक है। इसके अलावा और क्या महत्वपूर्ण प्रोविजन किए गए 1833 के चार्टर एक्ट के माध्यम से? तो जो बंगाल के गवर्नर जनरल थे, बंगाल के गवर्नर जनरल, ठीक है, तो बंगाल के गवर्नर जनरल को पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया, ठीक है, भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया, ठीक है, पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। किसको? इस एक्ट के माध्यम से बंगाल के गवर्नर जनरल को पूरे भारत का गवर्नर जनरल बना दिया गया। अगर आपसे सवाल पूछे कि भारत के पहले गवर्नर जनरल कौन थे, तो भारत के पहले गवर्नर जनरल थे लॉर्ड विलियम बेंटिंक, ठीक है, लॉर्ड विलियम बेंटिंक।
तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक पहले गवर्नर जनरल थे भारत के। इसके अलावा अगर पूछे बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो आप सबको मैंने बताया कि 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के माध्यम से बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे। अगर ये सवाल पूछेगा तो वारेन हेस्टिंग थे। ठीक है, बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल अगर आपसे पूछे तो उसका सही जवाब ये होगा वारेन हेस्टिंग थे। ठीक है, वारेन हेस्टिंग। तो मैंने दो चीजें आपको क्लियर कर दी। ये सवाल पूछा जाता है कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो वारेन हेस्टिंग थे। भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक थे। और अगर आपसे कभी पूछे कि भारत के प्रथम वायसराय कौन थे, तो मैं आप सबको बताना चाहूंगा कि भारत के जो प्रथम वायसराय थे वो कौन थे, लॉर्ड कैनिंग थे। तो लॉर्ड कैनिंग को कब प्रथम वायसराय बनाया गया, तो फ्रेंड्स अठारह सौ अट्ठावन के, अठारह सौ अट्ठावन के चार्टर एक्ट के माध्यम से, ठीक है, चार्टर एक्ट के माध्यम से जो भारत के गवर्नर जनरल थो, थे उनको क्या कहा जाने लगा, वायसराय कहा जाने लगा। तो जो गवर्नर जनरल हुआ करते थे उनका नाम चेंज कर दिया गया अठारह सौ अट्ठावन के चार्टर एक्ट के माध्यम से और उनको कर दिया गया वायसराय। तो कभी आपसे पूछे कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो वारेन हेस्टिंग आप बताएंगे। पूछे भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे, तो लॉर्ड विलियम बेंटिंक बताएंगे। कब बनाए गए, 1833 में। अगर आपसे पूछे भारत के प्रथम वायसराय कौन थे, तो लॉर्ड कैनिंग भारत के प्रथम वायसराय थे। ठीक है, ये क्वेश्चन हो गया है। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 4 आप सबके सामने आ गया है, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 4। ठीक फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर 4 हो गया था, क्वेश्चन नंबर 5 आप सबके सामने आ गया है। तो फ्रेंड्स देखिए, 4 क्वेश्चन हमने किया और पूरा डिस्क्रिप्टिव फॉर्मेट में कर रहे हैं कि उस त-, से संबंधित क्वेश्चन के जो अन्य चीजें हो रहे हैं वो भी मैं आपको क्लियर करते हुए चल रहा हूं। तो फ्रेंड देखिए, पांचवा क्वेश्चन आप सबके सामने है कि मार्ले मिंटो सुधार 1909, ठीक है, का प्रमुख प्रावधान कौन नहीं है। यहां ध्यान दीजिएगा, अठारह सॉरी उन्नीस सौ नौ का प्रमुख प्रावधान कौन नहीं है, तो भारत शासन अधिनियम 1909 जो आया था उसी को मार्ले मिंटो सुधार के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, पहला क्या कह रहा है, तो फ्रेंड्स पहला ऑप्शन आपका कह रहा है, पहला ऑप्शन आपका कह रहा है कि विधान परिषद के आकार में वृद्धि। तो क्या 1909 के माध्यम से ये किया गया था? तो हाँ, 1909 के माध्यम से विधान परिषद के आकार में वृद्धि की गई थी। लेकिन पूछ रहा कि प्रमुख प्रावधान कौन सा नहीं है। तो आइए देखते हैं कि प्रमुख प्रावधान कौन सा नहीं है। देखिए, दूसरा दिया गया है केंद्रीय विधान परिषदों में सरकारी बहुमत, ठीक है। तीसरा दिया गया सांप्रदायिक और पृथक निर्वाचन पद्धति, और चौथा दिया गया है केंद्रीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों को स्थान नहीं। तो पूछ रहा है कि इसमें उन्नीस सौ नौ के मार्लो मिंटो सुधार में कौन सा प्रावधान नहीं किया गया था? तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा उत्तर डी, ठीक है, ये प्रावधान नहीं किया गया था। इसमें कहा गया है कि केंद्रीय विधान परिषद में निर्वाचित सदस्यों को स्थान नहीं दिया गया था, तो ये गलत है, निर्वाचित सदस्यों को स्थान दिया गया था, ठीक है, तो यही प्रावधान गलत है। बाकी सारे प्रावधान जो दिए गए हैं, जैसे कह रहे हैं कि विधान परिषद के आकार में वृद्धि की गई थी, तो हाँ विधान परिषद के आकार में वृद्धि की गई थी, ठीक है, इसके माध्यम से। दूसरा, इस एक्ट के माध्यम से केंद्रीय विधान परिषद में सरकारी बहुमत साबित किया गया था, ये भी सही बात है। तीसरा, सांप्रदायिक और पृथक निर्वाचन पद्धति, तो उन्नीस सौ नौ के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से सांप्रदायिक और पृथक निर्वाचन पद्धति की भी व्यवस्था की गई थी। इसी को बांटो और राज करो की नीति के रूप में भी देखा जाता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आपका क्लियर हो गया उन्नीस सौ नौ वाला। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है, ठीक है फ्रेंड्स। पांच क्वेश्चन हो गया है, अब हम लोग देखेंगे छठवां क्वेश्चन क्या है। आइए देखते हैं, छठवां क्वेश्चन आप सबके सामने स्क्रीन पे आ गया है। देखिए फ्रेंड्स, छठवां क्वेश्चन क्या कह रहा है। छठवां क्वेश्चन कह रहा है कि केंद्र में कौन सा एक्ट द्विसदनीय विधायिका लाया। तो फ्रेंड्स ये सवाल ये पूछ रहा है कि केंद्र में कौन सा एक्ट दो सदनीय विधायिका लाया था। सवाल क्या कह रहा है कि केंद्र में कौन सा एक्ट दो सदनीय विधायिका लाया। देखिए ऑप्शन क्या कह दिया है आप सबके सामने फ्रेंड्स, पहला ऑप्शन आप सबके सामने दिया है उन्नीस सौ इकसठ का एक्ट, ठीक है। दूसरा आप सबके सामने दिया गया उन्नीस सौ सत्रह का एक्ट, तीसरा आप सबके सामने दिया गया उन्नीस सौ उन्नीस का एक्ट, और चौथा आप सबके सामने दिया गया उन्नीस सौ पंद्रह का एक्ट। आप सबको पता होगा कि ना उन्नीस सौ इकसठ में कोई एक्ट आया है और ना उन्नीस सौ पंद्रह में आया है, तो ये दो विकल्प तो आपके गलत हो गए, ठीक है। क्वेश्चन को एलिमिनेट कैसे करना ये जानना भी जरूरी होता है। तो ये दो तो चले गए, अब बचा उन्नीस सौ सत्रह, तो ये भी कोई विधेयक नहीं आया था, उन्नीस सौ सत्रह में भी कोई नहीं आया था, तो बचा क्या उन्नीस सौ उन्नीस का चार्टर एक्ट। तो उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट के माध्यम से ही द्विसदनीय व्यवस्था की गई थी। तो केंद्र में कौन सा एक्ट दो सदनीय विधायिका लाया? तो केंद्र में उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से द्विसदनीय विधायिका लाया गया था। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सात क्या है। ठीक है, छह सवाल हम लोग कर लिए हैं, आइए देखते हैं सातवां सवाल आपकी स्क्रीन पे आ गया। तो फ्रेंड्स छह इंपॉर्टेंट सवाल आप सबने हल किया पहले चैप्टर का। तो इसी पे एक बार फिर से ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास वाईसीटीसी के इस ऑफिशियल YouTube चैनल को पहुंचा दीजिए, ताकि जो भी स्टूडेंट गंभीर होके, चाहे वो सिविल परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं या अधीनस्थ परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, वो यहाँ से वो इसका फायदा उठा पाए। आइए देखते हैं सातवां क्वेश्चन क्या है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है कि भारत सरकार अधिनियम, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस ने निम्नलिखित में से किसको स्पष्ट रूप से परिभाषित किया है? पहला ऑप्शन आप सबके सामने दिया गया है, देखिएगा, पहला ऑप्शन दिया है आप सबके सामने न्यायपालिका एवं विधायिका के बीच शक्ति का पृथक्करण, ठीक है। दूसरा दिया है केंद्रीय एवं प्रांतीय सरकारों की अधिकारिता, तीसरा दिया भारत के सेक्रेटरी ऑफ स्टेट एवं वायसराय की शक्तियां, और चौथा दिया है उपयुक्त में से कोई नहीं। सवाल एक बार फिर से पढ़िएगा, भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस ने निम्नलिखित में से किसको स्पष्ट रूप से परिभाषित किया है? तो उन्नीस सौ उन्नीस ने स्पष्ट रूप से किसको परिभाषित किया है? तो फ्रेंड्स सही जवाब होगा केंद्रीय एवं प्रांतीय सरकारों की अधिकारिता को, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा? केंद्रीय एवं प्रांतीय सरकारों की अधिकारिता को किसके माध्यम से परिभाषित किया गया है? उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट के माध्यम से परिभाषित किया है। न्यायपालिका विधायिका के बीच की शक्तियों का पृथक्करण इसमें शामिल नहीं है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फ्रेंड्स देखिए अगला क्वेश्चन आप सबके सामने स्क्रीन पे आ गया है, question number eight. Question number eight क्या कह रहा है, पढ़िएगा। कह रहा है उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी प्रमुख विशेषताएं हैं? ठीक है, कौन सी प्रमुख विशेषताएं हैं उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम की? तो उन्नीस सौ उन्नीस का जो भारत शासन अधिनियम आया था उसी की विशेषताओं पे अभी प्रश्न चल रहे हैं। तो उसमें से अगला क्वेश्चन यही कह रहा है कि कौन कौन सी विशेषताएं थी। पहला क्या कह रहा है कि प्रांतों की कार्यपालिका सरकार में द्वैत शासन की व्यवस्था की गई। तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट के माध्यम से प्रांतों में द्वैध शासन की व्यवस्था की गई थी। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये पहला वाला जो कथन कह रहा है वो सही है। दूसरा क्या कह रहा है कि मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था। तो फ्रेंड्स आप सबको पता होगा ये व्यवस्था उन्नीस सौ उन्नीस के मार्ले मिंटो सुधार के माध्यम से किया गया था। तो उन्नीस सौ नौ का जो भारत शासन अधिनियम आया था उसके माध्यम से मुसलमानों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल की व्यवस्था की गई थी। ओके फ्रेंड्स, तीसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, सॉरी तीसरा कथन क्या कह रहा है कि केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायनी शक्तियों का हस्तांतरण किया गया। तो केंद्र द्वारा प्रांतों को विधायनी शक्तियों का हस्तांतरण भी इस एक्ट के माध्यम से किया गया था। किसके माध्यम से? उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम जिसको किया गया था। ठीक है, आइए देखते हैं सही उत्तर क्या होगा इसका। देखिए तो पहला और तीसरा सही है, जहां हमको पहला और तीसरा मिल जाएगा वही उत्तर सही होगा। तो ऑप्शन नंबर सी इसका सही होगा, वन एंड थ्री। तो हमने डिस्कस कर लिया उन्नीस सौ उन्नीस के चार्टर एक्ट के माध्यम से क्या प्रमुख व्यवस्था की गई थी। ठीक है, इसके पहले हमने उन्नीस सौ नौ के बारे में देखा, फिर उन्नीस सौ उन्नीस। तो इसमें राज्यों में या प्रांतों में द्वैत शासन लागू किया गया था। ठीक है, राज्यों में या प्रांतों में या प्रांतों में द्वैध शासन व्यवस्था लागू किया गया था। किसके द्वारा? उन्नीस सौ उन्नीस के चार्टर एक्ट के माध्यम से या भारत शासन अधिनियम के माध्यम से उन्नीस सौ उन्नीस के क्या लागू किया गया था? प्रांतों में द्वैध शासन लागू किया गया था। इसके अलावा जब कभी आपसे अगर पूछे कि केंद्र में किस अधिनियम के माध्यम से लागू किया गया, तो उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से केंद्र में द्वैध शासन की व्यवस्था लागू की गई थी। ठीक है, द्वैध शासन लागू किया गया था। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। ओके फ्रेंड्स, तो स्क्रीन पे देखिए आ गया है आपका नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या कह रहा है आइए देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन स्क्रीन पे आ गया है। तो फ्रेंड्स एक बार फिर से दम लगा के वाईसीटीसी के इस ऑफिशियल YouTube चैनल को अपने सारे फ्रेंडों के पास जो भी आपके व्हाट्सएप ग्रुप है सब जगह पे शेयर कर दीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन आप सबके सामने आ गया है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया? ध्यान से पढ़िएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ पूछा गया है? एमपीपीसीएस प्री जीएस दो हज़ार सत्रह में ये सवाल आ चुका है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया। तो फ्रेंड्स जो भी सवाल चल रहे हैं आप देख रहे होंगे किसी ना किसी, चाहे वो स्टेट पीसीएस के एग्जाम में पूछे गए हो या आईएएस के एग्जाम में पूछे गए हो, तो वो सारे क्वेश्चन आप सबको मैं हल करा रहा हूं। वो भी चैप्टर वाइज ये प्रोग्राम चलेगा। आज हम लोग पहला चैप्टर सॉल्व करेंगे, Samvidhanik Vikash. ठीक है, ऐसे ऐसे इक्यावन चैप्टर में पूरी पॉलिटी को डिवाइड किया गया है, जिसमें सारे स्टेट के आए हुए क्वेश्चन या फिर यूपीएससी के आए हुए क्वेश्चनों को शामिल किया गया। तो अगर आप इसका लाभ हमेशा के लिए उठाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारा जो ऐप है उसको जाके प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। आइए देखते हैं, कह रहा निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा संवैधानिक निरंकुशता का सिद्धांत प्रवृत्त किया गया या लागू किया गया। पहला ऑप्शन आपका दिया है भारत काउंसिल अधिनियम उन्नीस सौ नौ के माध्यम से, दूसरा दिया है उन्नीस सौ उन्नीस के माध्यम से। तो हमने उन्नीस सौ नौ और उन्नीस सौ उन्नीस की अभी सारी विशेषताएं पढ़ी, उसमें तो ये कहीं नहीं दिखा, तो इसका मतलब उत्तर ए और बी तो गलत है। अब आगे देखते हैं कि सही क्या हो सकता है। तीसरा ऑप्शन आप सबका है उन्नीस सौ पैंतीस का भारत सरकार अधिनियम। तो उन्नीस सौ पैंतीस का जो भारत सरकार अधिनियम लाया गया था तो इसी को कहा जाता है निरंकुशता का अधिनियम। ठीक है, इसके माध्यम से जो अवशासी शक्तियां थी, अवशेषी शक्तियां बची हुई थी या समवर्ती शक्तियां बची हुई थी, वो किसको प्रदान कर दी गई थी? इस एक्ट के माध्यम से गवर्नर जनरल को प्रदान कर दी गई थी। किसको प्रदान की गई थी?
जो गवर्नर होता था उसको प्रदान की गई थी अवशेषी शक्तियां, ठीक है। तो इसी वजह से इस एक्ट को निरंकुशता का एक्ट कहा जाता है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन अधिनियम। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दस क्या है। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर टेन आप सबके सामने स्क्रीन पे आ गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर टेन क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से एक, निम्न में से एक भारत सरकार अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस की मुख्य विशेषताओं में से नहीं थी। तो सवाल क्या कह रहा है कि उन्नीस सौ पैंतीस की मुख्य विशेषताओं में निम्नलिखित में से कौन शामिल नहीं है। पहला है आपका, यह प्रांतीय स्वायत्तता के सूत्रपात का संकेत था, सही बात है, ठीक है, यह प्रांतीय स्वायत्तता के सूत्रपात का संकेत था। इस अधिनियम में अखिल भारतीय महासंघ का प्रावधान था, ठीक है। इसने प्रांतीय स्तर पर द्वैत शासन प्रणाली को समाप्त करके केंद्र में लागू कर दिया गया था, यह भी सही बात है। और लास्ट में कह रहा है कि अवशिष्ट विषय प्रांतीय विधायिका को आवंटित किए गए। तो आप सबको पता है कि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के माध्यम से अवशिष्ट विषय किसको प्रदान किए गए थे? तो उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से अवशिष्ट विषय जो हैं वो गवर्नर को प्रदान किए गए थे। किसको? गवर्नर जनरल को प्रदान किए गए थे। तो अगर आपसे कभी पूछे कि अवशिष्ट विषय किसको हस्तांतरित किए गए थे या किसको प्रदान किए गए थे, तो ये सवाल आप देखेंगे आईएएस के दो हज़ार सत्रह में पूछा गया है, ठीक है। कब आया हुआ ये सवाल है, पहले ये देख लीजिए, ये फिलहाल नहीं बता रहे हैं। आरएएस आरटीएस प्री जीएस एग्जाम दो हज़ार सोलह है, लेकिन दो हज़ार सत्रह की यूपीएससी एग्जाम में यही सवाल पूछा गया था कि अवशिष्ट शक्तियां उन्नीस सौ पैंतीस के माध्यम से अवशिष्ट शक्तियां किसको प्रदान की गई थी, तो गवर्नर को प्रदान की गई थी। ये सवाल पूछा गया है, अभी आगे मिलेगा, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टेन हो गया, इसका सही उत्तर क्या होगा? डी। आइए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या है। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपकी स्क्रीन पे आ गया है। देखिए कह रहा है कि उन्नीस सौ पैंतीस के भारत सरकार अधिनियम की निम्नलिखित में से कौन सी एक विशेषता युक्त नहीं है। मतलब कि जो ये क्वेश्चन दिया गया है इनमें से जो चार ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से एक उन्नीस सौ पैंतीस की व्यवस्था में शामिल नहीं किया गया था, तो वो उत्तर कौन सा यही हमको बताना है। तो देखिए पहला आपका कह रहा है कि केंद्र के साथ ही राज्यों में द्वैत शासन, ठीक है। देखिए आईएएस प्री जीएस दो हज़ार में सवाल आया हुआ आईएएस के एग्जाम में, पहला ही उत्तर क्या कह रहा है कि केंद्र में साथ ही साथ राज्यों में द्वैध शासन। तो फ्रेंड्स आप सबको पता है कि उन्नीस सौ उन्नीस के माध्यम से, उन्नीस सौ उन्नीस के माध्यम से राज्यों में द्वैध शासन लागू किया गया था, राज्यों में द्वैध शासन, ठीक है, द्वैध शासन लागू किया गया था। देखिए द्वैध शासन से मतलब क्या है, जहां पे दो सरकारें काम करें, ठीक है। कुछ हस्तांतरित विषय बनाए गए थे और कुछ मुख्य विषय बनाए गए थे, जैसे वित्त है, पुलिस है, तो इसको अंग्रेज अपने पास रखते रखते थे और बाकी जो वहां पे प्रांतीय सभा होती थी उसको हस्तांतरित कर देते थे। तो इस तरीके से द्वैत शासन व्यवस्था लागू की गई थी प्रांतों में उन्नीस सौ उन्नीस के माध्यम से। लेकिन 1935 के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से प्रांतों में या राज्यों में जो द्वैत शासन व्यवस्था लागू की गई थी उसको समाप्त किया गया और केंद्र में लागू कर दिया गया। ठीक है, केंद्र में लागू कर दिया गया। लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है कि केंद्र में साथ ही साथ राज्यों में द्वैत शासन, तो यही उत्तर आपका सही होगा। मतलब कि यही एक ऐसी व्यवस्था है जो कि 1935 में नहीं किया गया था। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 12 देखते हैं फ्रेंड्स। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 12 आपकी स्क्रीन पे आ गया है। क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम ने, निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था दी थी। ठीक है, तो यही सवाल है कि निम्नलिखित में से किस एक अधिनियम ने भारत में संघीय शासन की व्यवस्था दी थी। तो देखिए किसने दी थी, विकल्प आप सबके सामने है। भारत सरकार अधिनियम 1909, भारत सरकार अधिनियम 1919, भारत सरकार अधिनियम 1935 या भारत स्वाधीनता अधिनियम 1947। तो आप सबको पता होगा कि संघीय व्यवस्था किसके द्वारा दिया गया था, 1935 के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से यह व्यवस्था की गई थी। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर तेरह आप सबके सामने स्क्रीन पे आ गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है और जल्दी से जवाब दीजिए। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैत शासन प्रणाली को स्थापित किया। तो बार बार मैंने इसकी चर्चा की कि राज्यों में द्वैत शासन प्रणाली उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से, जबकि केंद्र में 1935 के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से लागू किया गया। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा 1935। अरे जल्दी से जाइए और जवाब दीजिए, क्या होगा 1935। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सारे सवाल आपको हल कराए गए हैं, ठीक है, और जो भी रिपीटेड क्वेश्चन यहाँ आ गए हैं उसको जल्दी से हम लोग देखेंगे। देखिए अगला क्वेश्चन आप सबके सामने, क्वेश्चन नंबर चौदह, किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संघ प्रस्तावित किया था। देखिए फिर वही बात, अभी इसके पहले आया हुआ सवाल है, केवल भाषा बदल गई है कि किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संघ प्रस्तावित किया था। कहां पूछा गया सवाल, UP PCS mains GS second paper 2012 में सवाल आया है कि किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संघ प्रस्तावित किया था। देखिए ऑप्शन क्या क्या है आप सबके सामने, पहले ये देख लीजिए। ऑप्शन नंबर एक है इंडियन काउंसिल अधिनियम अठारह सौ बानवे, उन्नीस सौ नौ के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से, उन्नीस सौ उन्नीस के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से या 1935 के भारत सरकार अधिनियम के माध्यम से। आप सबको पता होगा इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, 1935 के भारत सरकार के माध्यम से संघीय व्यवस्था का प्रतिपादन किया गया था। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है।
फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आप सबके सामने स्क्रीन पे आने वाला है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है स्क्रीन पे, देखिए क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन आपका ये कह रहा है कि एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैत शासन भारत में लागू किया गया था, मतलब क्या है? ये सवाल कहां पूछा गया है फ्रेंड्स? ये सवाल आपका पूछा गया UP PCS mains GS second paper 2013 में कि एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में केंद्र में द्वैत शासन। तो मैंने आपको अभी इसके पहले दसों बार बताया हुआ केंद्र में द्वैत शासन किस एक्ट के माध्यम से लाया गया, उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से केंद्र में द्वैत शासन की व्यवस्था की गई थी। और राज्यों में जो द्वैत शासन लागू किया गया था उसको अगर पूछे लागू कब किया गया तो उन्नीस सौ उन्नीस में, और पूछे समाप्त कब किया गया तो उन्नीस सौ पैंतीस के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से समाप्त किया गया था। तो क्लियर है। और संघीय व्यवस्था किस एक्ट के माध्यम से आई, तो उन्नीस सौ पैंतीस के माध्यम से आई। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के द्वारा। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन आप सबके सामने आ चुका है। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर सत्रह क्या कह रहा है कि भारत सरकार अधिनियम के अधीन एक संरक्षक न्यायालय का गठन किया गया। किसका? एक संरक्षक न्यायालय, ठीक है, एक कस्टोडियल कोर्ट, एक संरक्षक न्यायालय का गठन किया गया जो कहलाता है प्रिवी काउंसिल, उच्चतम न्यायालय, उच्च न्यायालय, या फिर देखते हैं विकल्प डी क्या कह रहा है, संघीय न्यायालय। तो आप सबको पता होगा कि उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के माध्यम से एक संघीय न्यायालय की व्यवस्था की गई थी। किसकी व्यवस्था की गई थी? संघीय न्यायालय की व्यवस्था की गई थी। और कब बनाए गए संघीय न्यायालय? तो उन्नीस सौ पैंतीस के चार्टर एक्ट के माध्यम से व्यवस्था किया गया था, लेकिन इसका निर्माण किया गया, बनाया गया, इसको स्टेब्लिश किया गया उन्नीस सौ सैंतीस में। तो अगर आपसे कभी ये सवाल मिले कि किस सन में संघीय न्यायालय बनाया गया था, तो फ्रेंड्स उन्नीस सौ सैंतीस में बनाया गया था। किस अधिनियम के माध्यम से बनाया गया था, तो उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के माध्यम से बनाया गया था। दोनों डिफरेंट चीजें हैं। अधिनियम पूछे तो उन्नीस सौ पैंतीस लगाएंगे, और अगर सन पूछे कि कब स्थापित किया गया तो उन्नीस सौ सैंतीस लगाएंगे। ये चीजें क्लियर रहनी चाहिए, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आप देखेंगे, सत्रह क्वेश्चन हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। तो ये देखिए क्वेश्चन नंबर अट्ठारह आपकी स्क्रीन पे आ गया है कि निम्नलिखित अधिनियमों में से किस अधिनियम के फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग किया गया था। तो जो बर्मा था उसको किस अधिनियम के द्वारा अलग किया गया था, हमको ये देखना है। सवाल क्या कह रहा है, पहला ऑप्शन क्या कह रहा है आपका कि उन्नीस सौ उन्नीस के एक्ट के माध्यम से अलग किया गया था।
जी नहीं। दूसरा आपका कह रहा है उन्नीस सौ उन्नीस के माध्यम से अलग किया गया था, ये भी नहीं। तीसरा आपका कह रहा है उन्नीस सौ पैंतीस से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के माध्यम से बर्मा को अलग किया गया था। तो देखिए संघीय व्यवस्था अपनाने का कार्यक्रम कब से शुरू हुआ? उन्नीस सौ पैंतीस के माध्यम से। संघीय न्यायालय की व्यवस्था कब किया गया? उन्नीस सौ पैंतीस के माध्यम से। केंद्र में द्वैत शासन कब लागू किया गया? तो उन्नीस सौ पैंतीस के माध्यम से। और <clears throat> जो सवाल पूछ रहा है कि बर्मा को भारत से अलग कब किया गया, तो वो भी उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के माध्यम से ही अलग किया गया। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के माध्यम से बर्मा को भारत से अलग किया गया था। ओके फ्रेंड्स, आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? देखिए अगला क्वेश्चन आप सबके सामने स्क्रीन पे आ गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन उन्नीस नंबर है कि भारतीय शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा, भारतीय शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां किसे प्रदान की गई? याद करिए क्वेश्चन इसके पहले हमने सॉल्व किया था कि नहीं, कि अवशिष्ट शक्तियां किसको प्रदान की गई। तो फ्रेंड्स ये सवाल जो है देखिए आईएएस के प्री एग्जाम दो हज़ार अठारह में पूछा गया, यूपीपीसीएस के मेंस जीएस सेकंड में पूछा गया दो हज़ार आठ में। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दो बार आपसे पूछा जा चुका है क्या कि अवशिष्ट शक्तियां उन्नीस सौ पैंतीस के अधिनियम के द्वारा अवशिष्ट शक्तियां किसको प्रदान की गई? ऑप्शन नंबर एक है संघीय विधानमंडल को, ऑप्शन नंबर बी है गवर्नर जनरल को। तो मैं आपको ये पहले ही सॉल्व करा चुका हूं कि अवशिष्ट शक्तियां किसको प्रदान की गई थी। आप सबको पता है कि उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट के माध्यम से जो अवशिष्ट शक्तियां हैं वो गवर्नर जनरल को प्रदान की गई थी। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको नोट कर लीजिए कि उन्नीस सौ पैंतीस के माध्यम से अवशिष्ट शक्तियां भारत के गवर्नर जनरल को प्रदान की गई थी, ना कि प्रांतीय या केंद्रीय विधानसभा को। तो इसी बात पर जाइए एक बार और फिर से चैनल को ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास पहुंचा दीजिए। आज का टारगेट कम से कम पांच लोगों को आपको चैनल को सब्सक्राइब कराना है। तो फ्रेंड जाइए और जल्दी से चैनल को शेयर कर दीजिए और हमारे वाईसीटीसी के जो ऑफिशियल ऐप है उसको आप जाके वहां ज्वाइन कर सकते हैं गूगल प्ले स्टोर से, और टेलीग्राम भी हमारा आप ज्वाइन कर सकते हैं। आइए बढ़ते हैं आगे। देखिए अगला क्वेश्चन आप सबके सामने है, क्वेश्चन नंबर बीस। तो क्वेश्चन नंबर बीस आप सबके सामने आ गया है। क्वेश्चन नंबर बीस क्या कह रहा है? क्वेश्चन नंबर बीस कह रहा है कि केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का विभाजन किस उल्लेखित योजना पर आधारित है? तो फ्रेंड्स जो केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किया गया वो किस योजना पर आधारित है, ये सवाल हमसे पूछा जा रहा है। तो देखिए केंद्र, राज्य और अवशिष्ट शक्तियां, ये तीन प्रकार की शक्तियों का विभाजन किस एक्ट के माध्यम से किया गया? उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट के माध्यम से किया गया। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट के माध्यम से केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किया गया था। इसके अलावा अवशिष्ट शक्तियां किसको प्रदान की गई थी? तो अभी हमने पढ़ा कि जो अवशिष्ट शक्तियां हैं, अवशिष्ट शक्तियां वो किसको दी गई थी? तो गवर्नर जनरल को अवशिष्ट शक्तियां प्रदान की गई थी। ओके फ्रेंड्स, तो अवशिष्ट शक्तियां आपकी गवर्नर जनरल को प्रदान की गई थी। बाकी केंद्रीय और राज्य की सरकारों के बीच में शक्तियों का विभाजन किसके माध्यम से किया गया था? तो 1935 के भारत शासन अधिनियम के माध्यम से ये व्यवस्था की गई थी। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। देखिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गया है, क्वेश्चन नंबर 21। तो 21 क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है कि निम्नांकित में से कौन सा एक भारत शासन अधिनियम 1935 में स्वीकार किया हुआ महत्वपूर्ण और अस्थायी अवयव नहीं है, नहीं है ये पूछ रहा है। क्या कह रहा है कि कौन सा ऐसा अवयव है जो 1935 में शामिल नहीं किया गया था। ध्यान देना शब्दों पे। तो देखिए देश के लिए लिखित संविधान, तो 1935 में ये व्यवस्था कब की गई? तो देश के लिए लिखित संविधान को तो 1935 के माध्यम से शामिल नहीं किया गया था, तो मतलब इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ए, यही एक अवयव है जिसको 1935 के नियम के माध्यम से शामिल नहीं किया गया था। इसके अलावा देखिए दूसरा अवयव क्या कह रहा है, विधानमंडल के निर्वाचित एवं जवाबदेह प्रतिनिधि, तो इसकी व्यवस्था तो 1935 के माध्यम से किया गया था। एक संघ की योजना संघीय प्रणाली कब से लागू की गई? तो 1935 के नियम के माध्यम से। इसके अलावा विधानमंडल के लिए सरकारी सदस्यों का नॉमिनेट किया जाना व्यवस्था किसके माध्यम से की गई? 1935 के माध्यम से। तो कौन सी व्यवस्था 1935 के माध्यम से नहीं की गई थी? देश के लिए एक लिखित संविधान की जो व्यवस्था है वो 1935 के माध्यम से नहीं किया गया था। ये सवाल UPPSC mains GS second paper 2010 में पूछा गया है, ध्यान दीजिएगा। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर 22, प्रांतीय सरकारों का गठन निम्नलिखित में से किस अधिनियम के तहत किया गया था? तो प्रांतीय सरकारों का जो गठन है वो 1935 के अधिनियम के तहत किया गया था। ठीक है, किसके तहत किया गया था? 1935 के अधिनियम के साथ किया गया था। तो प्रांतीय सरकारों का गठन किस अधिनियम के तहत किया गया? 1935 के अधिनियम के तहत किया गया था। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गया है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत कितने गवर्नर्स के प्रांत व मुख्य कमिश्नर के प्रांत मिलकर ब्रिटिश भारत का निर्माण करते थे? तो ये सवाल ये कह रहा है कि 1935 के अधिनियम के अंतर्गत कितने गवर्नर्स, ठीक है, कितने गवर्नर्स के प्रांत व मुख्य कमिश्नर के प्रांत मिलकर ब्रिटिश भारत का निर्माण करते थे। तो देखिए ऑप्शन में आपको क्या क्या दे रहा है? ऑप्शन दे रहा है चौदह एवं सात, सात एवं ग्यारह, पंद्रह एवं नौ और डी दे रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका सही जवाब होगा उपयुक्त में से क्यों कोई नहीं, क्योंकि इसका जो सही जवाब था वो ग्यारह और छह प्रांतों को मिलाकर ब्रिटिश भारत का निर्माण किया गया था। ग्यारह और छह प्रांतों को मिला के, ना कि पंद्रह नौ, ग्यारह सात व चौदह सात। तो ग्यारह और छह इसका सही जवाब है, तो इसमें वो उत्तर शामिल नहीं है, इसलिए उत्तर डी सही होगा, उपयुक्त में से कोई नहीं।
आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आप सबके सामने स्क्रीन पे आ गया है, देखिएगा क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है। ब्रिटिश संसद ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित किया था? तो ब्रिटिश संसद ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम कब पारित किया था? तो आप सबको पता होगा कि ब्रिटिश संसद ने भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम उन्नीस सौ सैंतालीस में पारित किया था, जनवरी में कि जून में या जुलाई में या फिर अगस्त में। तो आप सबके सामने चार विकल्प हैं, जल्दी से जाइए कमेंट बॉक्स में और सही उत्तर बताइए कि कब किया गया था। ये सवाल कहाँ पूछा गया है? यूपीपीसीएस के मेंस एग्जाम में पूछा गया है। यूपीपीसीएस में मेंस जब ऑब्जेक्टिव होता था 2012 में, तब पूछा गया है। 2018 से बदल दिया गया, 2017 तक ऑब्जेक्टिव होता था मेंस का जीएस पेपर भी, तो वहां पे यह सवाल पूछा गया है। तो फ्रेंड्स, जो पास किया गया था उसको जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में पास किया गया था। कब पास किया गया था? जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस में ये प्रस्ताव पारित किया गया और 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत और पाकिस्तान नामक दो डोमिनियन स्टेट बनाए गए थे। भारत व पाकिस्तान नामक दो डोमिनियन स्टेट बनाए गए थे। डोमिनियन स्टेट किसे कहते हैं कि जब तक आप अपने संविधान का निर्माण ना कर, कर लें तब तक आप डोमिनियन स्टेट के नाम से जाने जाते हैं। तो भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हो गया था। तो भारत डोमिनियन स्टेट से संप्रभु राष्ट्र बन गया कब? पंद्रह अगस्त सॉरी 26 जनवरी 1950 को, क्योंकि 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान लागू हो गया। लेकिन पाकिस्तान डोमिनियन स्टेट कब तक बना रहा? उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन तक ये डोमिनियन स्टेट बना था, ठीक है, तब तक इसका संविधान नहीं बन पाया था। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल क्या है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 25 आपके सबके सामने आ गया है। दे रहा है कि निम्न घटनाओं को आप कालानुक्रम में व्यवस्थित कीजिए कि पहले कौन सी घटना हुई थी और उसके बाद कौन सी घटना हुई थी। तो ये क्वेश्चन बेसिकली पूछा गया था पीसीएस के एग्जाम में, जब 2019 में अनुच्छेद 370 को भारतीय संविधान से हटाया गया था, तब ये सवाल बन के आया था। तो ये सवाल क्या कह रहा, पहला है महाराजा हरि सिंह ने विलय पत्र पर हस्ताक्षर किया, भारत का संविधान लागू हुआ, जम्मू कश्मीर की प्रभुता संपन्न संविधान सभा ने भारत में विलय को अनुमोदित किया, जम्मू कश्मीर राज्य का नया संविधान लागू हुआ। तो बिल्कुल सही है, इसमें जो क्रम से जाएगा एक दो तीन चार, जिस क्रम में लगा हुआ है, सबसे पहले महाराजा हरि सिंह ने जम्मू कश्मीर के भारत में विलय पे हस्ताक्षर किए थे, ये सबसे पहले होगा। उसके बाद भारत का संविधान उस पर लागू होता है। इसके बाद जम्मू कश्मीर का अपना संविधान बनता है उन्नीस सौ छप्पन सत्तावन, वो लागू होता है। और इसके बाद जम्मू कश्मीर का नया संविधान लागू होता है। तो ठीक है, इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ये देखिए यूपी पीसीएस प्री 2019 में आया था। और क्यों आया था ये सवाल? ये सवाल इसलिए पूछा गया था क्योंकि 2019 में अनुच्छेद 370 को भारतीय संविधान से हटाया गया था, सबको याद होगा। तो उसी के बाद ये सवाल बना था।
तो क्रम कौन सा हो जाएगा? Option number C one two three four, जिस क्रम में लगा है उसी क्रम में था। पहले हरि सिंह ने उस पर हस्ताक्षर किए थे, फिर भारत का संविधान लागू हुआ था, फिर लास्ट में सबसे क्या हुआ था, जम्मू कश्मीर का अपना संविधान सबसे लास्ट में लागू किया गया था। आइए आगे बढ़ते हैं और देखिए फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन आप सबके सामने स्क्रीन पे आ गया है, क्वेश्चन नंबर 26। 26 क्या कह रहा है कि भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन से? भारत के प्रथम, ध्यान दीजिएगा, भारत के प्रथम भारतीय, प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? ऑप्शन नंबर एक Mountbatten, C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad. आप सबको पता होगा कि सी राजगोपालाचारी भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, ठीक है, प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे भारत के। तो कौन थे? सी राजागोपालाचारी। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आ गया है आपके सामने स्क्रीन पे, ये देखिए क्वेश्चन नंबर 27 आप सबके सामने आ गया है कि निम्न में से कौन सा एक सही नहीं है। भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए कह रहा कौन सा एक सही है। तो पहला ऑप्शन आपका कह रहा है कि भारतीय संविधान में मूल अधिकारों को शामिल करने के लिए नेहरू रिपोर्ट ने समर्थन किया था 1928 में। तो बिल्कुल ये जवाब सही है कि 1928 में नेहरू जी ने इसका, नेहरू रिपोर्ट में इसका समर्थन किया गया था। तो नेहरू रिपोर्ट जो आई थी उसके अध्यक्ष कौन थे? मोतीलाल नेहरू थे, ठीक है। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। आइए देखते हैं अगला question. Friends question number 28 आप सबके सामने आ गया है। 28 देखिए क्या कह रहा है 28 कि सूची एक को सूची दो से मिलाना है। इंडियन काउंसिल एक्ट 1919 में आया था। भारतीय परिषद अधिनियम द्विशासन पद्धति 1909 में आरंभ हुई थी, ठीक है। 1916 इंडिया एक्ट, 1935 भारत शासन अधिनियम, लखनऊ समझौता, लॉर्ड मिंटो। तो पूछ रहा है कि इसमें सही क्या है, तो इसका सही होगा 3421, ठीक है। इसमें अरेंज करने में क्वेश्चन थोड़ा दिक्कत बन गई है, जो सेटिंग की गई थी उसमें दिक्कत आ गई है, तो वो थोड़ा सा टाइप करने में दिक्कत हुआ है कि आपको समझ में नहीं आ रहा होगा कि लिस्ट ए कहाँ से लिस्ट टू, इसको आपको ध्यान से पढ़ना होगा, आगे ये सही करवा देंगे हम। देखिए लिस्ट ए कह रहा है, यहाँ से चालू होता है कि भारत परिषद अधिनियम और उसके सामने दिया गया है द्विशासन पद्धति का आरंभ उन्नीस सौ नौ में, तो ये गलत था, इसमें नहीं किया गया था, ठीक है। तो इसको हम आगे देख लेंगे क्योंकि इसमें अरेंजमेंट थोड़ा सा दिक्कत है, बाकी इसका सही जवाब जो होगा थ्री फोर टू वन होगा। आइए आगे बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर उनतीस आप सबके सामने है स्क्रीन पे। क्या कह रहा सवाल कि भारतीय संविधान के अंतर्गत प्रथम आम चुनाव किस वर्ष हुए थे? तो फ्रेंड्स कह रहा है कि भारतीय संविधान के अंतर्गत भारत में पहली बार आम चुनाव मतलब लोकसभा के लिए चुनाव, जो हम लोग प्रधानमंत्री चुनते हैं, उसका चुनाव कब हुआ था? तो फ्रेंड्स ये चुनाव आपका उन्नीस सौ बावन में पहली बार किया गया था। कब किया गया था? तो भारत में प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था, ठीक है। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं अगला सवाल।
तो फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर थर्टी आप सबके सामने आ गया है। देखिए क्वेश्चन नंबर तीस आ गया है, क्या कह रहा है, यहाँ पे भी सूची वन को सूची टू के साथ सुमेलित करना है कि गवर्नमेंट इंडिया एक्ट 1935 भारत शासन अधिनियम, ठीक है। दूसरा आपका है कि 1940 में क्रिप्स प्रस्ताव आया था, फिर अगस्त प्रस्ताव आया था, और बेवल योजना आपकी बताई गई है कि कब आई थी। तो इसमें भी अरेंज करने में थोड़ा सा दिक्कत किया गया है, तो ये सवाल भी हम आगे देखेंगे कि इसमें सूची वन और सूची टू को सही से सुमेलित नहीं किया गया है, क्योंकि यहाँ पे दोनों डिफरेंस दिख रहा होगा आप सबको, ठीक है। तो वैसे हम लोग पढ़ लेते हैं कि उन्नीस सौ पैंतीस में भारत शासन अधिनियम आया था, बिल्कुल सही बात है। क्रिप्स प्रस्ताव कब आया, आप सबको पता होगा क्रिप्स प्रस्ताव आया था आपका किस, किसमें, उन्नीस सौ बयालीस में। तो क्रिप्स प्रस्ताव आया था उन्नीस सौ बयालीस में, अगस्त प्रस्ताव आपका आया था उन्नीस सौ चालीस में। तो इसको मिलाना ही है, हम लोग अलग से ही कर ले रहे हैं, को, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। इसके अलावा बेबल योजना आपकी कब आई थी, तो बेबल योजना आई थी उन्नीस सौ पैंतालीस में, और भारत शासन अधिनियम कब आया था उन्नीस सौ पैंतीस में, तो मिल गया, ठीक है। भारत शासन अधिनियम उन्नीस सौ पैंतीस में, अगस्त प्रस्ताव उन्नीस सौ चालीस में, बेवल योजना उन्नीस सौ पैंतालीस में, और इसके अलावा क्रिप्स प्रस्ताव कब आया था उन्नीस सौ बयालीस में। तो फ्रेंड्स हमने पूरा का पूरा पहला चैप्टर Samvidhanik Vikash जो था क्विज का वो समाप्त कर लिया है, ठीक है। कल से इसके आगे का जो अगला चैप्टर है उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ आज की क्लास समाप्त की जाती है। धन्यवाद।